जीएस के दस हज़ार एमसीक्यूज की सीरीज के तहत एक और क्वेश्चन का पोस्टमार्टम, जहां हम लोग प्रत्येक क्वेश्चन के प्रत्येक आ, जो ऑप्शंस होते हैं उसको तोड़ तोड़ कर और बारीकी से समझते हैं। उसी के अंतर्गत यूपीएससी 2020 के क्वेश्चन में पूछा गया क्वेश्चन जो कि पॉलिटी से संबंधित है, आइए चलिए देख लेते हैं। तो ये क्वेश्चन दोस्तों इस प्रकार से था कि भारत के संविधान के भाग चार में अंतर्विष्ट प्रावधानों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से सही है है और ऑप्शन पहला था वे न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय होंगे। दूसरा ऑप्शन यह था कि वे किसी भी न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं होंगे। और तीसरा ऑप्शन यह था कि इस भाग में अधिकथित यानी कहा गया सिद्धांत राज्य के कानून द्वारा कानून बनाने को प्रभावित करेंगे। और इसमें हमसे पूछा गया कि सही उत्तर कौन होगा और ऑप्शंस आपको इस प्रकार से चार दिए हुए थे। तो दोस्तों यदि हम लोग बात करें तो इसमें भाग चार की बात हो रही है। आप सभी यह जानते हैं कि संविधान के भाग चार के अंतर्गत बेसिकली किसकी बात की जाती है, राज्य के नीति निदेशक तत्वों की बात की जाती है, DPSPs की बात की जाती है, जिसके अंतर्गत यह कहा जा रहा है कि जो DPSPs जो होते हैं, राज्य के नीति निदेशक जो बेसिकली तत्व जो होते हैं वो न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय होंगे। तो यह कोटेशन जो है वह गलत है, क्योंकि यह न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं होते हैं, जिनका वर्णन आर्टिकल 36 से लेकर इक्यावन के बीच में किया गया है। इसके अंतर्गत हमारे क्या आते हैं, राज्य के नीति निदेशक तत्व आते हैं। इसलिए पहला जो कोटेशन है वो गलत हो जाएगा। दूसरा यह कहा जा रहा है कि वे किसी भी न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं होंगे। अभी हम लोगों ने बात किया ही कि परिवर्तनीय होंगे ये कहा जा रहा है, बल्कि यह गलत है, वो किसी भी न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं है। ठीक उसी प्रकार से या यूं कहे विपरीत, जैसे कि यदि हमारे मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो हम आर्टिकल 32 के अंतर्गत और आर्टिकल 226 के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय हो, आर्टिकल 32 के अंतर्गत और हाई कोर्ट हो, आर्टिकल 226 के अंतर्गत न्यायालय तो जा सकते हैं लेकिन DPSP के कंडीशन में नहीं जा सकते। तो इसलिए अब यह परिवर्तनीय नहीं है। तो जो हमारे जो दो ऑप्शंस बचे हैं उसमें दो दोनों में ही आ रहा है, इसलिए यहाँ पर तीसरा ऑप्शंस भी, तीसरे ऑप्शन को भी हम लोग देख लेते हैं। इसमें यह कहा जा रहा है कि जब भी बात आएगी कानून बनाने की तो राज्य के जो नीति निदेशक तत्व हैं उनको ध्यान में रखा जाएगा, वो उसको प्रभावित करेंगे जो भी हम कानून बनाया जाएगा। तो दोस्तों यह बात बिल्कुल सही है, अगर आप राज्य के नीति निदेशक तत्वों को ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे 36 से इक्यावन तक, जो भी ये नीति निदेशक तत्व है वह एक देश के शासन में क्या है, मूलभूत है। अर्थात यदि एक देश को देश को चलाना है, देश के शासन को चलाना है, वहाँ के लोगों की ज़रूरतों को पूरा करना है, तो उसके अंतर्गत कहीं ना कहीं जो DPSPs है वो मूलभूत है, क्योंकि इसके अंतर्गत आप प्रावधानों की बात करेंगे तो उसमें ग्राम पंचायत की बात की गई है, समान सिविल संहिता की बात की गई है, और इसके साथ ही साथ समान कार्य समान वेतन की बात की गई है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति सुरक्षा की बात की गई है। तो ये सारी चीज़ें जब भी एक सरकार बनाई जाती है या सरकार चुनाव लड़ती है तो विभिन्न प्रकार के वादे लेकर आती है और उसके अंतर्गत स्वास्थ्य हो, शिक्षा हो, गरीबी हो और विभिन्न तरह के जो मुद्दे हैं उनको लेकर वो क्या रखती है, अपना मैनिफेस्टो रखती है। और इसी के अंतर्गत वो कहीं ना कहीं बाध्य नहीं, बाध्य ना भी कहें तो एक तरीके से उनके द्वारा यह ध्यान जरूर रखा जाता है कि जो नीति निदेशक तत्व हैं उनके अंतर्गत जो भी प्रावधान हैं उन्हीं को ध्यान में रखकर कानून को बनाया जाए। इसलिए हमारा कोटेशन कौन सा, ऑप्शन नंबर डी कोटेशन जो है वो दोस्तों सही हो जाएगा। और यदि अब हम लोग देख लेते हैं कि एक तरफ क्या है हमारे Fundamental Rights है और एक तरफ हमारे क्या है राज्य के नीति निदेशक तत्व हैं। तो मौलिक जो अधिकार हैं और जो राज्य के नीति निदेशक तत्व है, इन दोनों के बीच अंतर की यदि हम लोग बात करें तो एक तरफ राज्य के नीति निदेशक तत्व जो होते हैं वो क्या होते हैं, न्यायालय में परिवर्तनीय नहीं होते, अर्थात उसको लेकर हम न्यायालय में नहीं जा सकते, लेकिन मौलिक अधिकार के केस में हम लोग जा सकते हैं। वही यदि हम लोग बात करें मौलिक अधिकारों में, तो मौलिक अधिकारों के अंतर्गत बेसिकली क्या किया जा सकता है, इसके अंतर्गत यदि हम लोग देखें तो विभिन्न प्रकार के हमें क्या दिए गए हैं, एक राज्य के विरुद्ध अधिकार दिए गए हैं, राजनीतिक अधिकार दिए गए। लेकिन वहीं DPSP या राज्य के नीति निदेशक तत्वों में एक समाज के, एक राज्य के, एक देश के, एक वहाँ के लोगों के कल्याण की बात की गई है, सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना की बात की गई है। और इसी के अंतर्गत जो उसमें हम लोग प्रमुख रूप से तीन बिंदुओं के अंतर्गत उसमें सारे क्या है, आर्टिकल्स जो हैं छत्तीस से इक्यावन वो विभाजित है, समाजवादी हो, गांधीवादी हो और इसके साथ ही साथ उदारवादी, ये तीन प्रमुख रूप से पक्ष के अंतर्गत ये पूरे आर्टिकल्स को विभाजित किया गया है। इसके साथ ही साथ जो मौलिक अधिकार होते हैं वो क्या होते हैं, नकारात्मक प्रकृति के होते हैं, क्योंकि यदि आप पढ़ेंगे उनको ध्यान से तो यह लिखा हुआ है कि राज्य किसी भी व्यक्ति के साथ उनके धर्म हो, जाति हो, लिंग हो, जन्म स्थान हो, उनके आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। किसी आर्टिकल 17 के तहत यह कहा गया है कि अस्पृश्यता किसी के साथ, किसी के साथ छुआछूत के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो नहीं जो ये टर्म है ये सब क्या बता रहा है कि एक नकारात्मक प्रकृति का अधिकार है। लेकिन जब आप दूसरी तरफ डीएसपीस को पढ़ेंगे, आप राज्य के नीति निदेशक तत्वों को पढ़ेंगे तो उसमें सकारात्मक आपको भाव देखने को मिलेगा, सकारात्मक प्रकृति का ये है, क्योंकि इसमें यह बात की गई है कि पंचायतों का गठन किया जाएगा, ऐसी बात की गई है, समाज सिविल संहिता लाई जाएगी, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति सुरक्षा की बात की गई है। तो इसमें क्या है, कहीं भी नहीं शब्द का उपयोग नहीं किया गया है दोस्तों। बेसिकली यहाँ पर एक सकारात्मक प्रवृत्ति देखने को मिलती है कि आगे आने वाले समय में यह यह हमारी सरकार के माध्यम से ये यह किया जाएगा विभिन्न प्रकार के कानूनों के माध्यम से। और अंत में जो हम लोगों ने इस क्वेश्चन में भी देखा वह यह था कि एक तरफ न्यायालय में परिवर्तनीय की बात हुई और दूसरी तरफ यह था कि किसी भी देश के शासन प्रशासन के लिए क्या है, यह मूलभूत है। DPSPs में जितने भी मुद्दे हैं यदि आप देखेंगे तो आज के वर्तमान समय में भी कोई भी पार्टी जो आती है, चाहे वो शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, गरीबी हो, भूखमरी हो, इन तमाम चीज़ों को लेकर वह मुद्दों को लेकर अपने मैनिफेस्टो में उपस्थित होती है, जो कि राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में क्या है, दिए हुए हैं। इसीलिए कहीं ना कहीं क्या ही यह देश के शासन में मूलभूत हैं और लोग भी इन चीज़ों को ध्यान में रखते हैं। और इसके साथ ही साथ मौलिक अधिकारों में क्या है, बेसिकली राज्य के विरुद्ध अधिकार दिया गया है कि किसी प्रकार से जो राज्य है इतना बलशाली ना हो जाए, इतना मजबूत ना हो जाए कि आने वाले समय में वह जो वहाँ के नागरिक है वह उन्हीं पर अपनी नीतियाँ, अपने शासन प्रशासन के माध्यम से कानून नीतियों को लागू करे। तो यह था तमाम डिस्कशन, एक अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि यूपीएससी 2020 के क्वेश्चन पेपर में पूछा गया। तो आप हमें अपने कमेंट और लाइक शेयर के माध्यम से आप अप, हमें अपना रिस्पॉन्स बता सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।